नमस्कार में हुआ आर्टी और आप देख रहे हैं आज तक 24 न्यूज आईए रुकर्टे हैं ख़बरों कियों राम नगर से आपको बता दें जहां राम नगर थाना अंतरगत बड़ा इटमा देवरा के पास आदिवासी सवाज के बरात 27 जून 2022 को सामको इटवरा से राम नगर थाना छेत्र देवराज नगर के लिए गया जिसमें आज 28 जून 2022 को देवराज नगर से बरात वापस अपने इतेवरा गाउं के लिए जा रहे थी सभी 40-50 फ्यक्तियों का भर अपी का पचानक अनत्रत होकर पलड़ गया जिसमें सूचना पाते ही राम नगर थाना प्रभारी रोहित कुमार अपने टीम को गठित कर गठनासर परभेजिया और बरातियों के 29 लोगों को आई चोट जिसमें राम नगर सामदाइक श्वास्केद उन्हें भरती कराया गया और उनका उप्चार डॉक्टर मेडिकल ओफिसर आलोक अवधिया डॉक्टर अमित पतिल द्वारा की अजारा है वहीं बता थे कि नगर परिशा सीमो लाल जी तामरकार राम नगर सामदाइक श्वास्केदर पहुँचकर डॉक्टरों की कमी को देखती हुए नाराज की जाहर की और मेडिकल ओफिसर से चर्चा करती हुए ततकाल स्ट्रा बढ़ाने की बात कही सभी डॉक्टरों पस्तित हुए पुरे मरेजियों की देख रिकिया और उनको भरती किया गया इसके बाद जीनवक्तियों को जादा चोड़ था उनको देख कर डॉक्टर मेडिकल ओफिसर सतना जिला हंस्पिटल के लिए रेफर कर दिये राम केज दिवेदी की रिपोर्ट इस चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें